गुद मोरिंग फ्रेंड्स आजे आपड़े बैंकिंग अने अन्यक्षेत्रों नी अंदर जे रोजगारी माटे कॉंप्पिरिटिव एक्जाम्स लेवाई छे अने उच्च अभ्यास करवो होई MBA, MCA अथ्वा तमारे विदेश अभ्यास करवो होई तो ये माटे तमारे जे कॉंप्पिरिटिव एक्जाम्स आपफानी होई छे एनि तैयारी के विर्थे करवी ए माटे ना आपना स्लोट मा आप सवनू स्वागाच छे आजे आपने अब्जेक्टिव टेस्ट थी आपने शरुवाद करिये छे अने लास्ट लेक्चेर मा जोई वतु ये प्रमाणे mathematics ना किटलाक calculation सेवा होई छे अत्वा किटलाक objective questions सेवा होई छे कि जे mathematical methods नो use करिये तो सरर ताती solve थी शक्ये पने एज questions जो आपने थोडुक logic नो उप्योग करिये तो एक गणतरी करिया वगर पन आपने सरर ताती अने solve करी शक्ये अने आपनो समय पन आपने बचावी शक् करिये ची आपने जो तमारा screen पर छे आजे पहलो question चे तमारा screen पर a man completes five by eight of a job in ten days एक व्यक्ती एने जे काम करवानू छे एनो पांच अस्टमा उस भाग अत्वा पांच अस्टमा उस भागनू काम ए दस दिवसमा पूरू करे छे at this rate जो ए आज गतिये काम करवानू चालू राखे at this rate how many more days will it take him to finish the job जो एने आ बाकीनू काम पूरू करूँ होई और आज गतिये काम करवानू चालू राखे तो एने बाकीनू काम पूरू करवा माटे किटला दिवस नी जरूर पर छे अबे एक साव साधी गणतरी ए छे कोई एक चोकस काम छे एक काम पांच अस्ट काम एने 10 दिवस मां पूरू कर दी दू छे अगे एने बाकीनूच काम करवानू चे तो एक माथी अतियर सुधी पूरू थायलू काम के जे पांच अस्टमा उस भागनू चे ए आपने बाद करिये तो आपनने ख्याल आवे कि हवे एने केटलू काम करवानू बाकी चे अने पच्छी साधू पद मुखी ने आपणे गणतरी करिये, तो बाकी नू काम करवा माटे केटला समय नी अथवा दिवस्ति नी जरू छे, यानी गणतरी आपणने मड़ी शक्रिए। 5 अस्टमाउंस भागनू काम अतियार सुधी ये व्यक्ति ये पूरू करियु छे, औने ए माटे येने 10 दिवस्त्नों समय थए हो छे, अवे बाकी नू काम करवा माटे केटलो समय जोई ये, अपणे शोधवानू छे, अवे बाकी नू काम, तो केटलू बाकी रहू युँ य नकी करूँ ओई, तो आजे एक काम छे, एक आखु काम छे, एमा थी अतियर सुधी पूरु थयेलू पांच अस्ट्माउस भागनू काम आपने बाद करिये, तो काम भागि रह UVA तो ये त्रण अस्टमाउस भागनू अने ये त्रण अस्टमाउस भागनू बाकी नू काम पूरू करता केटलो समय जोईए, तो ये माटे नी गणत्री सरण पद मुखी ने करी शकाई, पांच अस्टमाउस भागनू काम पूरू करवा दस दीवस दो समय जोईए, तो त्रमा होह माठे रकम उल्टावाई औने माठे गुणा कारनी यंदर आवे 8, 5 माउस, यटले गनत्री थाई, 13 माउस, गुणिया 10 एकाउस, गुणिया 8, 5 माउस 8, 8, 6 दूडी जाई, पांच दू दस थाई अने त्रण दू छ थाई एटले बाकी नू त्रणस्ट मा उस भागनू काम जो आव यक्ति आज गतिये करे तो यहने एक काम पूरु करवा माटे छ दीवस नो समाई जो ही है अचली सहली गणत थी आपड़ा प्रस्णनो जवाब शो दी शक्ये अबे तमारा स्क्रीन पर आप अची नो प्रस्ण छे How many liters of pure acid are there in 8 liters of a 20 percent solution? एक चोकस chemical सत्वा solution छे और आ solution नी यंदर आ solution नो जथो केटलो छे तो यह 8 liters छे, पन एनी यंदर pure acid केटलो छे तो यह pure acid छे, ए एक कूल जथा ना विस्टका जेटलो छे तो बहुँ सरवर ता थी जानी शकाए के 8 liters ना कूल जथा मा जो 20 percent pure acid होई, तो acid नो भाग 8 liters मा, 8 liters ना विस्टका अथमा 1.6 liters होबू जोई है तो जो तमारा screen उपर जवाब छे C 1.6 liters, तो यह C, यह नो साचो जवाब होई शके यह पशी नी बिगच्छे, question छे, in the figure, mentioned on the board, what is the value of w, अहिया बाड उपर, एक नानी आकृती दोरेली छे, बाड उपर, अने अहिया W नी किम्मत तमारी पासे, शोधवा माटेनू कहिऊ छे तमने, आ किम्मत, आ एक नानी आकृती छे, 22 काकृती छे, एनी अंदर, आ खुणानी, खुणानू माप आप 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 उपियोग करी, आपने आ गणत्री करवानी छे, आप सव जानों छो, कि कोईपन त्रिकोण होई, तो यहने त्रण खुणाओ होई, और आ त्रण खुणाओनों सर्वाडों आप जोई शकोँ छो, कि यह काटकोण छे, एटले नेव आउस नो खुणों छे, आने जो त्रिकोण ना त्रण खुणाओनों सर्वाडों आउस थातों होई, यह पाईकी ना बे खुणाओनी विगत आपनी पासे छे, तो यह बे खुणाओनी रक्कम अथवा एना आउस आपने बाद करिये, तो आज यह त्रिजो खुणों जेने आपनने एनू माप आपनने खबर नथी, यह आपननने प्राप्त थाई, तो त्र मड़ी, हवे जो आखुणों पचास आउस नो होई, तो एक्जेटली एनी सामेना त्रिकोंण सदे जोडाएलो खुणों पाण पचास आउस नो जो होई, यह माटेननो नियम शुँ, तमने हम धाई क्या नियम के विर्देत्व, आकेम साचू छे, साचू यह रिते, कि मानो आउपर, आ बिंदू उपर, कूल 180 आउस ना खुणों बने, आ 180 आउस होई, एमाधी आँ 50 आउस बात करिये, तो आज ए खुणों बाकी रे, ए 180 आउस आउस करिये, तो आ एक्जो त्रिस आउस नो होई, हवे आए एक बीजी रेखा छे, तो आ बिंदू उपर आ रेखा 180 आउस नी होई, एमाधी आ एक्सो त्रिस आउस बात करिये, तो आटलो जे खुणों मलेओ, ए पाच्छो पचास आउस नो होई, एटले सामसा में ना खुणा आक नियम अनुसार ए सर्खा आउस ना होई, आपाचास आउस नो होई, आ खुणों आपन ने आपी दीदो छे, कि आ त्री सामस नो छे, तो फरी एज नियम नो आपने उप्योग करिये, कि कोईपन त्रिकोण ना त्रण खुणा नो सरवाळो 180 आउस होई, ए पाई कि बे खुणा नी विगत आपनी पासे छे, आ खुणों त्री सामस नो छे, बीजो खुणों पचास आउस नो छे, कुल तो ऐसी यह उस एमाधी बात करिये, तो आज ए खुणा नी विगत आपने सोधवा नी कही छे, W, ए 100 उस नो खुणों होवो, जो यह, यह यह बे नियम नो उप्योग करिये, तो आपने एनो साचो जवाब मौशे, ए पछी नी विगत आमारा बौड पर, screen पर, which of the two assumptions is correct, त आची छे, यह तमारे नक्की करवानू छे, यह माटे तमने बे statement आपया छे, तो statement नी अंदर कही हुँ छे, when one large industry closes in India, भारत नी अंदर आवेली, कोई मोटी industry, अथवा कोई मोटू अउध्योगी के एकम जो बंद धाई, यह पोतानू कारिया बंद करे, अथवा विचसर जन माजाई, धन्दो बंद करे, यह संजोगो नी अंदर, at least 30 to 40 suppliers, यह आज यह उद्योग छे, यहने काचो माल, अने अर्थ तैयार माल, वेचिनार, जे वैपारी हो छे, अथवा जे उत्पाद अको छे, जे इने suppliers के वाई, यह वां 30 के 40 suppliers, अने ancillary units are hit, यह एक मोटू अउध अने असर थाई, यह जो उद्योग बं थाई, मोटू उद्योग ही के कम, तो आवा नाना यह कम हो, अथवा suppliers पन पोता नो धन्दो गुमावे छे, अने यह धन्दो पन बं थाई, अवे नीचे assumptions हापिया छे, क्या आए अना assumptions हू, A, all suppliers and ancillary units in India, are not dependent on large units, आपन एम कही हूँछे, के all suppliers and ancillary units in India, are not dependent on large units, तो आप जो ही शको जो के उपर जे, आपन ए statement आपी हूँछे, यह statement नो अर थे हो थाई छे, के जो एक मोटू अउध्योगी के एकम बं थाई, तो ए उद्योग साथे जोडाएला ना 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 एकम हो, अने suppliers, आज जेनी संख्या आस्रे 30 के 40 होई, ए पन पोता नो धंदो गुमावे चे, एनो अर्थ हो थाई, के आवा suppliers and ancillary units, ए मोटा अउध्योगी के एकम ना आधारेज, पोता नो अस्तित्वा जाडवी शके चे, तो आईया assumptions पहलू ए आप जे तमने, ए के all suppliers and ancillary units in India, are not dependent on large units, तो ए बिल्कूल खोटू जे, they are dependent, independent छे नहीं, not dependent means independent, तो ए स्वतंत्र न थी, ए एमना उपर आधारीच छे, बी जे छे, ancillary units cannot exist in isolation, कोई पन आवू नानू सेवा आपतु एकम, अथवा ancillary unit, पोता ना स्वतंत्र व्यवहार थी, के अस्तित्वा पोते भजार मा जाडवी शके न कारण के आवा नाना यूनिटे, पोते जे नानी वस्तु अथवा एकम बनाऊता होई, ए मोटा अउध्यूगी गेकम ने वेचवा मा आवे, मोटू अउध्यूगी गेकम, आवा नाना ना उत्पादों को पासे दी, अलग अलग पार्ट्स मेढवे, एने एसेंबल करे, के जोडाण करे अने पछी आमाधी कोईक नभी वस्तु बनावी ने रुफे scratching करें, त्यारे आवा नाना ना नाना आऊध्यूगी गेकम पोता नुँ अस्तितव जाडवी, शके, एbelsी इन्डिपेंडन्ट अस्तितव जाडवे, ए नाना नाना आऊध्यूगी के जेने के वाई छे एंसिलेरी उनिट्स, ए वेंडर अथवा सप्लायर के वाई, तो एमना माटे बोटा हुद्योगी के कम साथे नू जोडानज एमना अस्तित्वनी साबीती बने छे, एटले B जे छे, A it will be the correct answer. ए पछी नी विगत आपी छे तामारा screen पर, पछी नो question छे, again आज आना जेवोज, which of the two assumptions is correct, पड़ ए माटे तमने एक विगत आपी छे, instruction on the cover page of a book, आप धरेक जणने खबर छे आपने, के कोई पन मुक ना first page उपर आ प्रकारनी विगत प्रिंट करेली होई छे, और ए सुचना जेवी अथवा जाहर notice जेवी विगत होई छे, आने जो तमारा screen पर विगत लखे ली छे, all rights reserved, आप उस्तक माँ जे कोई लखान छे, एना तमाम हक अधिकारो ए रिजवड अनामत राखवा माँ आवया छे, no part of this book may be reproduced by any means without prior permission by the author or authors, एक लेखक होई के एक करता वदारे ले लेखकोई, ए जिया सुधी तमने मंजूरी आपे नहीं, तिया सुधी आ पुस्तक नी अंदर जे कई लखान आप्तवाम आवियू छे, एनो कोई पन भाग नो, कोई पन रिते, अन्यक हेतु सर उपियोग थाई शके नहीं, आवी एक सुचना, दरेक बुख्षदी अंदर एनो अर्थे वो थाई, कि आज ये मैटर जे छे ए ओर्जिनल छे लेखको नू, लेखको ये पहली वखर लेख्यू छे, क्या ही थी, कट, कॉपी, पेस्ट करेलू नथी, कोई नमा थी, उठावी ने सिधू, एने री कॉपी करेलू नथी, अथवा बैतरान जनानू लखान जे होई, अथवा बीजी बुक्स होई, एने बेगी करीके एरेंज करीने लखेलू नथी, अने जरे आवू पोतानू मौलिक लखान होई, त्यारेज कोई लेखक आ लखान नी कॉपी करवा माटे, पोतानो अधिकार औ बाधित अधिकार तरीके अन्नामत राखी शके, मानो के मैं कोई बीजा माथी उपढदीने, अथो बीजा नी कॉपी करीने, मैं जो कोई लखान तयार करी होई, त्येना उपर मारो अधिकार रहतो न थी, पन जो हे मारो मौलिक लखान होई, बीजा कोईनू लखान येमनी अन्दर एड धायलू ना होई, तो ये सन्जोगो नी जंदर मारा मौलिक लखान उपर हूँ, ये नो उपयोग विजा कोई न करे, ये वो अधिकार हूँ चौकस धराऊचुु। तो अवे तमने assumptions आपया चे नीचे, A, the book consists of original writings by the author or authors, ये मनू original writing चे आ, तो बिल्कुल साची वाच चे, पड B part जे चे, B assumption, many people may reproduce the material and claims its originality, घणा माना सो एवा होई चे, के बीजी अलग अलग प्रकारनी books माथी थोड़ी थोड़ी वीगतो भेगी करे, Google माथी लह आवे, अथो बीजी website माथी बदू भेगू करे, अने अधरे पोते पोता नू जुदो essay, पोता नू जुदो topic, अत्मा पोता नू presentation तयार करे, के book तयार करे, अने पछी ये पोता नी जी छे, पोता नू मौलीक लखान चे, ये हुए कहता होई, तो आ एनी वाच छे, many people may produce the material and claims its originality, जुदो बीजा पासे ती आरे ते लखी ओ, ये छता ये claim करे, क्या मारू original चे, मारू मौलीक लखान चे, तो आ बेमाथी वधारे सू साचू चे, जो आ original लखान होई, मौलीक लखान होई लेखाकोनू, तोज लेखाको पुस्तक ना first page उपर, आ प्रकार नी उपर, जे instruction के सुचना आपी छे, ये वीच सुचना आपी शके, otherwise आपी शके नहीं, ये जे assumption चे, ये आ सुचना माटे साचू चे, ये पशी नो question चे, which of the two assumptions is correct? दी संधान मुवी कमपणी, एक कमपणी नू नाम चे, जे नू नाम चे, संधान मुवी कमपणी, ये चल्चित्र बनावती या कमपणी जे, has decided to reissue, ये मिणे ये के वू नक्की कर्यू चे, निरिणली दो चे, to reissue, एकले भुदकाड़नी अंदर, कोई मुवी ये मिणे बनावेलू, चल्चित्र बनावेलू, और ये जाहर जन्ताने प्रदर्शित करेलू, हवे अमूक समाई गाड़ो विती गया पची, ए मुवी फरिधी चल्चित्र तरीके लोकों ने बतावू प्रदर्शित करवू, ये वो ये निर्णे लेचे, एकले भुदकाड़नी अंदर, जो ए फिल्म सफ़ड थाई होई, तो एने फरिधी एने रिलीस करवा मावे, तो ओडियन्स मड़े, तो दर्शा को मड़े, आने तोज ए फिल्म फरिधी दर्शा वामाँ पाण आपने सफ़ड़ था मड़े आने आवक मड़े, पाण एनी साथे बीजो पन मुद्ध होई शके, कि भुदकाड़नी फिल्म सफ सफ़ड होई, पण ए पछी बनावे ली, अत्वा नियर पास जेने कहिए, छेला बेतरन चार वरस दर्म्यान, जे चलचितरो हाँ कम्पनी ये बनाव्या होई, ए जो फेल गया होई, निस्फ़ड गया होई, लोकोने आकर्श्वा मा, अने पोतानी ब्रांडी में टकावी र आकवा माटे, जो कम्पनी पोतानी बुद्गार नी अंदर सफ़ड थाएली फिल्म फरीथी रिलीज करवा मांगती होई, तो इवो पन काराण होई शेके, आप जानों छो के सिक्वल बनावानों एक अतियारे मैनिया चाले चे, सिक्वल, इले कोई एक सफ़ड मूवी होई तो एना अनु संदान लगबग एना जी जेवी स्टोरी साथे नी अने लगबग एच कला कारो साथे नी एना जीवी बीजी मूवी बनावाना अत्वा मूवी नंबर वान, टू, त्री एम एक आखी सिक्वल बनावानों एक अतियारे मैनिया चाले चे, तो एक सफ़ड ता जे बीजी फिल्म ने जन्मा आपे चे, तो एहन एनी साथे जोड़ा आयलो आ प्रश्न जे, दा संदान मूवी कंपनी हैस डिसाड़े तू, रिश्यू, इस ओल्ड मूवी ने जन्यू, नौ, दस अने दस अग्यार नी अंदर जे बाउँ सफ़ड था यली मूवी यती, चल चलचित्र जे छे एनी जे टेकनोलोजी छे ए सिल्वर साथे जोड़ा यली छे, आने माटे एने सिल्वर स्क्रीन केवाई छे, आने मीजे रहते के जो आ चलचित्र 25 हपता आत्वा 28 वाडिया जो थीटर नी अंदर प्रेक्षा को आकर सी सके, तो एने सिल्वर जुबिली उ आपरवा मावे छे, अने एक सफड फिल्म माटे 25 हथवाडिया आये थीटर माँ प्रदर्शित थाए, तो एपन एनू एक बहु मान छे, तो ए रिते, बे रिते